अलवर के सदर्थाना शेत्र गाउं में रहने वाला 38 वर्षिय युवक बबलू गूजर रात को गाउं की 3 वर्षिय बालिका को जागरण में खाना खिलवाने की बात कैकर ले गया। देरा तक वापस नहीं आने पर वालिका के परजिनों ने सदर्थाने में ममना दर्ष कराया, ग्रामिनों ने सुबा बच्ची वईवक को साथ देखा तो बच्ची के गले पर धारदार हत्यार से कटने के निशान थे, जिस पर बच्ची को अलवर के सामने से किस्साले में भरत कराया गया, सदर्थाने के ठाना अधिकारी राजे शर्मा ने बताया कि प्रारमिक जांच में बच्ची के साथ कोई एनितिक कारे नहीं होने की बात सामने आई है, पुलिस ने बबलू को गिरफतार कर लिया है, जो बहला पुसला कर अपरण करके ले गया है, इस पर पुलि गठित करके बच्ची और आरोपी की तलाश में रात बर प्रयास किये, और सुबह जो है गाउं के बहार ही बच्ची और आरोपी दोनों मिल गए, समय ग्रामिन भी साथ थे, और बच्ची के गले पे कुछ चोट लगी हुई थी, आरोपी के शरीपे भी चोटे लगी हुई थी, तो बच्ची को जो है तुरन्त अस्पताल ले जाकर सामाज अचे के तिसाले में उसका इलाज करवाया गया है, और चोटों का संबंदी मेडिकल मुहायना करवाया गया है, और आरोपी को राउंड आप्त करके और उससे पूस्ताश तक्तिस की जा रही है, पर्थम दर आपना उन्ने से इनकार किया है, जोट किस तरह बच्ची के गले पे शाप चोट है, इसका मेडिकल मुहायना करवा दिया गया है, और रूपी को राउंड आप कर लिया गया है, उससे फिर्चिकेशन किया जा रही है, और अन्वेस्टिकेशन जा रही है